Hello friends, welcome again to my youtube channel let's learn PSIR। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने स्टार्ट किया था Plato को पढ़ना, उनको समझना अच्छे से, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक उनके बायोग्राफी को देख लिया, उनके थ्योरी ऑफ आइडियाज़ को अच्छे से समझ लिया, उनके थ्योरी ऑफ जस्टिस को भी अच्छे से समझ लिया, और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं उनके one of the best theory, the theory of education को। So be energetic and let's get started. तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं Theory of education को समझना उनके एक प्यारे से कोट के साथ। The direction in which education starts a man will determine his future life. Friends, ये कोट उनके बुक द रिपब्लिक से लिया गया है, ठीक है, जिसका मतलब होता है कि वह दिशा जिसमें शिक्षा एक व्यक्ति को प्रारंभ करती है उससे उसका भविष्य जीवन निर्धारित हो जाता है। क्योंकि फ्रेंड्स, उनका मानना था कि अच्छी ढंग से संरक्षित शिक्षा प्रणाली एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति के चरित्र और भविष्य को निर्धारित कर सकती है। क्योंकि अगर मतलब कोई भी एजुकेशन सिस्टम को एक अच्छा तरीके से, एक सिस्टमेटिक वे में, मतलब सही डायरेक्शन की, सही डायरेक्शन में रख करके अगर हम लोग बनाएँ तो इंडिविजुअल को, सोल को इनलाइटन करने में मतलब काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, उनको इन्हेंस करने में काफ़ी ज़्यादा बेहतर रोल प्ले करता है। यही मानना था Plato का। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग भी अपने गोल की ओर अग्रसर रहते हैं और Theory of education को समझना स्टार्ट करते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स, अभी तक हम लोगों ने इस Plato के सीरीज़ में उनका तीन पार्ट देख लिया है, जिसमें पहला पार्ट था हम लोगों ने किया उनका इंट्रोडक्शन टू Plato, ठीक है। दूसरा हम लोगों ने किया उनका थ्योरी ऑफ आइडियाज़ को अच्छे से कर लिया। फिर हम लोगों ने देखा थ्योरी ऑफ जस्टिस को, और आज हम लोग करने जा रहे हैं Theory of education. फ्रेंड, हम लोग सारे वीडियोस को एक दूसरे से इंटरलिंक करके पढ़ रहे हैं ता-, ताकि और अच्छे से समझ में आए। अगर आप लोगों ने अभी तक पिछले तीन वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग जाकर के पहले उन वीडियोस को देख ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, ताकि इस वीडियोस को समझने में आपको और भी ज़्यादा आसानी हो और सारे डॉट्स को आप इजीली कनेक्ट कर पाएँ और काफ़ी अच्छे तरीके से आप इसको समझ पाएंगे, ठीक है। अगले वीडियो जब आएंगे तो उसमें हम लोग थ्योरी ऑफ कम्युनिज्म को समझेंगे और सबसे लास्ट पार्ट में Plato के सीरीज में हम लोग समझेंगे उनका क्रिटिसिज्म पार्ट को कि सारे फिलोसोफर ने, सारे थिंकर ने इनको इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज क्यों किया, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं उनके Theory of education को समझना, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मतलब Theory of education को समझने से पहले हम लोगों को उनके बिहाइंड द रीज़न समझना पड़ेगा। मतलब Theory of education देने की क्या ज़रूरत पड़ गई Plato को, मतलब ऐसा क्या था कि मतलब, मतलब ऐसा क्या सिचुएशन आ पड़ा था कि मतलब Plato को Theory of education देना पड़ा। तो चलिए हम लोग पहले उस सिचुएशन को समझ लेते हैं ताकि इनके Theory of education को और ज़्यादा समझने में आसानी हो। तो फ्रेंड्स, उस टाइम एक वार हुआ था जिसका नाम था पेलोपोनेशियन वार, ठीक है। उस समय Plato एक यंग मैन थे, मतलब काफ़ी छोटे थे वो, ठीक है। उस वार में उन्होंने देखा कि मतलब ग्रीस का दो शहर था जो काफ़ी डेवलप था, एक था एथेंस जिसमें Plato रहते थे, एक था उनका नेबरिंग स्टेट स्पार्टा, ठीक है। और उस टाइम ये दो ही स्टेट थे जो काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड थे उस टाइम ग्रीस के, ग्रीस मतलब ग्रीस कंट्री में ये दो सिटी थे, एथेंस और स्पार्टा, ये काफ़ी ज़्यादा डेवलप थे उस पेलोपोनेशियन वार के टाइम में, ठीक है। और Plato जो थे वो एथेंस से बिलोंग करते थे और उस मतलब उस जो वार हुआ था पेलोपोनेशियन वार, उसमें देखा कि Plato ने कि एथेंस का बहुत ही बुरी तरीके से हार हो गई है, ठीक है। काफ़ी बुरे तरीके से एथेंस हार गया था, स्पार्टा काफ़ी अच्छे तरीके से जीत गया था। तो मतलब Plato ने सोचा कि आखिर इसका क्या रीज़न रहा होगा, मतलब ऐसा क्यों हुआ। Plato मतलब पूरा सोच में डूब गए थे कि एथेंस क्यों हारा। तो freinds उन्होंने कुछ कोर आइडियाज़ को पकड़ा कि मतलब एथेंस के हारने का क्या क्या कारण रहा है, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारे पॉइंट्स को फाइंड आउट किया कि मतलब किस बेसिस पे एथेंस हार गया इतना बुरी तरीके से, स्पार्टा जीत गया, ठीक है। जब उन्होंने ये फाइंड आउट किया तो उन्होंने पाया कि कहीं ना कहीं मतलब करप्शन का रोल प्ले किया है, ठीक है। एथेंस में करप्शन का सिचुए मतलब सिचुएशन बहुत ख़राब है, वहाँ पे करप्ट लोग ज़्यादा हैं एथेंस में। एजुकेशन की शिक्षा मतलब कि बहुत ही ख़राब है, मतलब एजुकेशन को उन्होंने इतना कम पाया कि एजुकेशन का लेवल वहाँ पे कुछ था ही नहीं। स्पार्टा कंपैरिजन में एथेंस का एजुकेशन सिस्टम बहुत ही ख़राब था, इसीलिए उसको लगा कि जो एथेंस हमारा जो है हारा है, इसका मेन रीज़न कहीं ना कहीं एजुकेशन का लैक करना है, ठीक है। तो उन्होंने इस एजुकेशन जो लैक कर रहा था एथेंस में, उसको अच्छे से मतलब उसको अच्छे लेवल पे लेके जाने के लिए, ठीक है, और सबसे यूनिक स्टेट बनाने के लिए, सबसे आइडियल स्टेट क्रिएट करने के लिए उन्होंने Theory of education को दिया था। इसीलिए friends theory of education Plato का एक मतलब Plato की फिलॉसफी का सारे फिलॉसफी में से एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फिलॉसफी माना जाता है इनका Theory of education का, क्योंकि Theory of education के थ्रू ही हम लोगों ने जो आज तक समझता मतलब समझते आ रहे थे कि man of rule, man of gold, man of silver, ruler कौन बनेगा, मतलब ट्रेड कौन करेगा, कौन सोल्जर बनेगा, ये सारे इंडिविजुअल्स को डिवाइड करने का क्राइटेरिया भी उन्होंने Theory of education से ही दिया था। Theory of education के थ्रू ही उन्होंने ये डिसाइड किया था कि कौन फिलोसोफर बनेगा, कौन पूरे स्टेट पर रूल करेगा, कौन लॉ बनाएगा, कौन अल्टीमेटली एक आइडियल स्टेट क्रिएट करेगा। यह सारा जो स्ट्रक्चर था वो Theory of education पे बेस्ड ही था। और freinds उन्होंने अपनी एजुकेशन Theory of education को इस तरह से डिज़ाइन किया था कि मतलब कि सारे गुड क्वालिटीज स्पार्टा का ले लिया। मतलब जब उन्होंने ये नोटिस किया था कि हमारा एथेंस क्यों हारा, स्पार्टा क्यों जीता, ठीक है, जब उन्होंने इस पर एक गहन अध्ययन किया, ठीक है, और जब उन्होंने ये कोर पॉइंट पे जब पहुंचा तो उसके लगा कि बहुत सारे एजुकेशन का क्वालिटीज़ एथेंस में लैक कर रहा है। और जब उन्होंने इस बात को रियलाइज़ किया तो उन्होंने क्या किया, जो अपना Theory of education दिया उसमें काफ़ी सारा मतलब स्पार्टा का गुड सिस्टम को ले लिया, जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं the Plato's theory of education encompasses of good characteristics of Sparta's education system and removes the bad element of Athenian education system which Plato disliked. मतलब जो जो उन्होंने मतलब स्पार्टा का जिस, जिसका मतलब जो क्वालिटी उसको पसंद आया था Plato को, उन्होंने उस क्वालिटी को अपनी Theory of education में इनका पैसेज कर लिया, मतलब उनको मिला लिया। और जो एथेंस का जो उससे लग रहा था कि इस कारण से हमारी हार हुई है, वो सारे क्वालिटीज़ को अपने Theory of education से उन्होंने, उन्होंने दूर कर दिया, हटा दिया। और इस तरह से उन्होंने एक अपने एक अच्छी आइडियल मतलब आइडियल थ्योरी दिया Theory of education को, ताकि वो अपने स्टेट को एक आइडियल स्टेट बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद कर सके, वहाँ का लोगों का सोल को काफ़ी ज़्यादा इनलाइटन करने में हेल्प करे, सभी वर्ग को मतलब हर क्लास को डिवाइड करने में एक अच्छा सा रोल प्ले करे। इस तरह से उन्होंने अपना Theory of education को बेस्ट किया। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब ये समझते कि ऐसा कौन सा क्वालिटीज़ था जो उन्होंने स्पार्टन का जो एजुकेशन सिस्टम था उसे लाइक मतलब उससे लिया जो उसको पसंद था Plato का। तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वैसे तो बहुत सारे पॉइंट्स थे लेकिन हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को पिक आउट किए हैं, ठीक है। जिसमें से पहला था क्या कि वहाँ पे जो एजुकेशन था वो स्टेट स्पॉन्सर्ड रहता था। स्टेट स्पॉन्सर्ड कहने का क्या मतलब है, वहाँ पे मतलब जो भी पढ़ाई का जितना भी व्यवस्था था, जितना भी उन लोगों का जो पढ़ाई का सिस्टम था वो सारा स्टेट स्पॉन्सर करती थी, सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट के ऊपर था, ना कि किसी इंडिविजुअल पे कि अपने अकॉर्डिंग वो पढ़े। सारा एजुकेशन सिस्टम स्टेट स्पॉन्सर करता था। इसीलिए क्या हुआ था कि सभी लोगों को एजुकेशन प्राप्त करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होता था, काफ़ी मास लेवल पे एजुकेशन मिल पाता था उन लोगों को। ये उनको पहला क्वालिटी वहाँ का सबसे बेस्ट लगा। दूसरा क्या था फ्रेंड्स कि वहाँ पे मिलिट्री एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा प्रचलित था स्पार्टा में। मिलिट्री एजुकेशन से क्या होता कि हर लोगों को सैन्य क्षमता का पता चलता है, हर लोग वहाँ का फिजिकली फिट रहता है, ठीक है। इसीलिए मिलिट्री एजुकेशन भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया किसमें, वॉर के टाइम में, क्योंकि वहाँ के हर एक व्यक्ति ने मतलब एजुकेशन प्राप्त कर रखा था, मिलिट्री एजुकेशन, जिसकी वजह से उन लोगों को सैन्य शक्ति के पूरे नॉलेज थी, उन लोगों का जो फिटनेस था वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग था, जबकि ये सारा कुछ वीक था किसमें, एथेंस का लोगों में, इसीलिए एथेंस वाला हार गया। तीसरा जो सबसे बड़ा पॉइंट Plato ने फाइंड मतलब फाइंड आउट किया स्पार्टन एजुकेशन सिस्टम से, वो था अपॉर्चुनिटी। किस चीज़ का, इक्वालिटी का। किसके लिए, वोमेन के लिए। फ्रेंड्स वहाँ पे वोमेन को भी मेन के बराबर दर्जा दिया जाता था। इक्वल अपॉर्चुनिटी देने के वजह से ही वहाँ पे वोमेन और मैन दोनों ही दोनों ने ही काफ़ी अच्छे लेवल पे एजुकेशन प्राप्त कर रखी थी, इसीलिए हर लोग पार्टिसिपेट किए थे उस वॉर में, और इसीलिए मतलब उस मास पार्टिसिपेशन के वजह वजह भी बना कि एथेंस हार गया था वहाँ पे, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स हम लोग समझते हैं कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स जो Plato ने डिसलाइक कर दिया एथेंस का एजुकेशन सिस्टम में से। तो यहाँ पे क्या था, एथेंस में उन्होंने पाया कि एजुकेशन सिस्टम वहाँ पे प्राइवेट हैंड पे दे दिया गया है, मतलब गवर्नमेंट का इस पर कोई रोल नहीं है, स्टेट का इसमें कोई कंट्रोल नहीं है, सारा सिस्टम जो है वो सारा प्राइवेट एजुके प्राइवेट हैंड के हाथ में है। उन लोग अपने मन मतलब अपने मन के अकॉर्डिंग उन लोग एजुकेशन सिस्टम को डिज़ाइन कर रहे हैं, चला रहे हैं, ठीक है। दूसरा क्या पाया है उन्होंने कि स्टेट का कोई मतलब स्टेट का कोई विजिलेंस नहीं है कि इसके ऊपर करिकुलम के ऊपर, कोई भी एक्स्ट्रा करिकुलम के ऊपर कोई विजिलेंस नहीं। विजिलेंस मतलब होता है क्या कि मतलब ध्यान देना, उसके ऊपर निगरानी रखना को विजिलेंस बोलते हैं। तो स्टेट का कोई मतलब विजिलेंस नहीं था कि अगर प्राइवेट हैंड को भी अगर हम दिए हैं तो वो क्या करवा रहा है एजुकेशन के मामले में, वो अच्छे से अपने एक्स्ट्रा करिकुलम करवा रहे हैं या नहीं, मतलब मिलिट्री वगैरह का ट्रेनिंग दे रहे हैं कि नहीं, म्यूजिक वगैरह का ट्रेनिंग दे रहे हैं कि नहीं, फिजिकली फिट रख रहे हैं कि नहीं, ऐसा कोई भी विजिलेंस करने का स्टेट का मतलब दायित्व नहीं था एथेंस का टाइम में। ये उन्होंने सबसे बड़ी कमी पाई। तीसरा कमी उन्होंने पाई कि जैसा कि हम लोग देखें कि स्पार्टा में काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी थी वोमेन को लेकर के, लेकिन उसी का जस्ट अपोजिट था एथेंस में। यहाँ पे बिल्कुल भी अपॉर्चुनिटी नहीं थी वोमेन को लेकर के, यहाँ पे सिर्फ मैन को ही थोड़ा बहुत प्रमोट किया जाता था, वोमेन के लिए बिल्कुल भी जगह नहीं थी यहाँ पे, इसलिए मास पार्टिसिपेशन नहीं हो पाया, बहुत जगह से लैक किया, इसी वजह से भी उन्होंने पाया कि एथेंस हार गया। चौथा फ्रेंड्स वो पाते हैं कि जिस तरह से वहाँ पे मिलिट्री एजुकेशन था, यहाँ पे कोई मिलिट्री एजुकेशन नहीं था, कोई फिजिकल ट्रेनिंग नहीं था, मतलब कुछ भी नहीं था, ना तो फिजिकल एजुकेशन दिया जाता था यहाँ पे, ना मिलिट्री का ट्रेनिंग दिया जाता था। और इस वजह से क्या हुआ कि बहुत सारे लोग तो यहाँ का सैन्य क्षमता के मतलब जो पराक्रम होता है उससे तो अवगत ही नहीं था, और अवगत नहीं रहने के कारण क्या हुआ ना कि सैन्य के साथ जब वॉर हो रहा था तो इन लोग कोलेबोरेट नहीं कर पाए, फिजिकली इन लोग उतना फिट नहीं थे कि उतना लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव कर सके, एक वॉर को पॉजेस कर सके, इस वजह से एथेंस हार गया, इन्होंने ये भी पाया, ठीक है। और Plato का जो सबसे मेन कंसर्न है, जो इस पर उन्होंने पूरा फिलोसफी को डिज़ाइन किया है, वो था कि स्टेट कभी भी फिलोसॉफिकल मतलब फिलोसोफर को बनाने में ध्यान ही नहीं दिया, मतलब बिल्कुल उन्होंने अटेंशन था ही नहीं उसका कि मतलब वो एक फिलोसोफर को क्रिएट करे। फिलोसोफर मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो काफ़ी समझदार हो, जो काफ़ी विजडम से भरा हुआ हो, काफ़ी रीज़न करने की क्षमता हो, वैसे लोगों को तो स्टेट ने कहीं फाइंड आउट करने का कोशिश किया ही नहीं, ठीक है, कोशिश नहीं किया। इसकी वजह से क्या हुआ कि ऐसा कोई व्यक्ति आया ही नहीं कि जो स्टेट को अच्छे तरीके से रूल कर पाए। ऐसा कोई आर्ट ऑफ डायलेक्टिक्स उन्होंने नहीं रखा कि जिसकी वजह से हर व्यक्ति के अंदर, स्टेट में रहने वाले हर व्यक्ति के अंदर थोड़ा बहुत तर्क वितर्क करने की क्षमता आए। उन्होंने स्टेट ने ये भी इग्नोर किया, इसीलिए ये भी बहुत बड़ा रीज़न रहा एथेंस के हारने का। और इसी वजह से Plato ने अपने Theory of education को डिस्क्राइब किया, जिसमें कि उन्होंने पूरा स्पार्टा का सारा बेनिफिट, मतलब जो वहाँ का फ़ायदा था, जो वहाँ का पॉजिटिव पॉइंट्स थे, उन्होंने उसको पिक आउट किया। जो एथेंस का जो नेगेटिव पॉइंट आउट था, ये सारे जो हम लोगों ने अभी देखा, उस सारे नेगेटिव पॉइंट्स आउट को हटा दिया। और दोनों का जो कुछ पॉइंट्स जो एथेंस के अच्छे थे, कुछ पॉइंट्स जो स्पार्टा के अच्छे थे, वो दोनों को ये मर्ज करके ये अपना Theory of education देते हैं Plato. तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब समझते हैं कि इत-, मतलब ये सारे क्राइटेरिया को उन्होंने डेवलप करने के बाद Plato ने अपना Theory of education क्या दिया, मतलब उन्होंने वो Theory of education को किस तरह से देखते थे।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि मतलब जो उनका Theory of Education है, उन्होंने अपने Theory of Education में वो सारा चीज़ को इंक्लूड कर दिया जो कि एक अच्छा क्वालिटी था एजुकेशन का, एथेंस का और स्पार्टा का। ये थ्योरीज Plato दे रहे हैं, ठीक है, जो अपने एजुकेशन जो बताया बताए वो एजुकेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए, उस एजुकेशन सिस्टम में ये बता रहे हैं कि उनके अकॉर्डिंग कैसा होगा। तो उन्होंने अपने मतलब जो थ्योरी दिया वो उसमें सारे इंक्लूड कर दिया क्या चीज़ का गुड पॉइंट्स को, जो कि एथेंस का और स्पार्टा का जो गुड पॉइंट्स था उन्होंने सबको कोलैबोरेट कर दिया और मिला करके उन्होंने थ्योरी बनाया उसका, ठीक है। उन्होंने ये भी बताया कि मतलब मिलिट्री को उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अहमियत दिया, मिलिट्री ट्रेनिंग को, इंटेलेक्चुअल एजुकेशन को काफ़ी ज़्यादा उन्होंने मतलब महत्व दी। और एथेंस को जो कॉन्सेप्ट था, ठीक है, इंटेलेक्चुअल एजुकेशन का, ये एथेंस का गुड क्राइटेरिया था उस समय, तो उन्होंने एथेंस का इंटेलेक्चुअल एजुकेशन को अडॉप्ट किया और जो मिलिट्री एजुकेशन जो स्पार्टा में था उन्होंने उसको अडॉप्ट किया और intellectual education plus military education दोनों को मिला करके उन्होंने अपना Theory of Education में डिज़ाइन किया। और फ्रेंड्स, जो Plato का theory, Theory of Education था, उन्होंने उसमें मतलब दोनों को, महिलाओं को भी और पुरुषों को भी, दोनों को भी इक्वल महत्ता दी और इक्वल वैल्यू दी दोनों को, और दोनों को एजुकेट करना, एजुकेट करने पे ध्यान दिया ताकि जब भी ऐसा कोई सिचुएशन आए तो पूरा मास पार्टिसिपेशन मिल सके सबको, सबको उतना ही एजुकेट हो, सबको उत-, उतना ही विजडम रखता हो, सबके अंदर उतना ही करेज हो, सबके अंदर मतलब उतना ही एपिटाइट हो। इस तरह का सारा जो मतलब कि जो सोल वैल्यूज़ था, ठीक है, वो सबको एक अच्छे तरीके से इनलाइटन कर सके, सबको एक अच्छे तरीके से इन्हेंस कर सके, इसलिए उन्होंने मैन और वोमेन दोनों को ही इसमें रखा अपने Theory of Education में। लेकिन फ्रेंड्स, उसका जो Theory of Education था उसमें एक सबसे बड़ा पॉइंट ये था कि जो Theory of Education मतलब जो उनका जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो पूरा स्टेट स्पॉन्सर्ड होगा, और स्टेट स्पॉन्सर्ड होगा इसलिए जब भी कोई बच्चा मतलब जब भी कोई न्यूली बॉर्न बेबी होता है तो उस बच्चे को स्टेट अडॉप्ट कर लेगी, ठीक है, वो बच्चा अपने पेरेंट्स का पास नहीं रहेगा। मतलब अगर को उनके स्टेट में ऐसा बच्चा होता है जो कि मतलब न्यूली बॉर्न बेबी होता है, उस बच्चे को स्टेट अडॉप्ट कर लेती है और उसका सारा एजुकेशन, उसका सारा फिजिकल, उसका सारा मेंटल प्रोसेस जो भी होता है डेवलपमेंट, वो बचपन से ही एक मतलब बच्चे से ही उसका सारा डेवलपमेंट कौन करेगा, तो स्टेट करेगा। फ्रेंड्स, जो Plato का Theory of Education उसको हम लोगों ने दो पार्ट में पढ़ना, मतलब दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं। पहला है प्राइमरी एजुकेशन, दूसरा है हायर एजुकेशन, ठीक है। प्राइमरी एजुकेशन को भी हम लोगों ने तीन पार्ट में बांटता है, मतलब एक जीरो से टेन ईयर का होगा, जब वो ब-, मतलब जन्म लेता है कोई बच्चा, उसको जब स्टेट एक्वायर कर लेगी, मतलब ले लेगी, तो जीरो से मतलब जन्म से लेकर के दस साल तक का एजुकेशन कैसा होगा, फिर दस से लेकर के पंद्रह साल का एजुकेशन कैसा होगा, पंद्रह से लेकर के बीस साल तक का एजुकेशन क्या होगा, ठीक है, कैसा रहेगा। ये प्राइमरी एजुकेशन था उनके स्टेट में बच्चों के लिए, ठीक है। तो वहाँ तक कैसा डिज़ाइन करेगा वो हम लोग प्राइमरी एजुकेशन पढ़ेंगे ट्वेंटी ईयर तक। उसके बाद हम लोग देखेंगे उनके हायर एजुकेशन पे, तो हायर एजुकेशन में क्या होगा कि बीस साल से तीस साल तक का एजुकेशन उसको किस तरह से मिलेगा, तीस से पैंतीस साल का एजुकेशन उसको किस तरह से मिलेगा, फिर उसका जो लास्ट एजुकेशन स्टेज होगा वो होगा थर्टी फाइव से फिफ्टी ईयर का, वो उनको कैसे मिलेगा ये हम लोग इसमें समझेंगे हायर एजुकेशन में। फ्रेंड्स यहाँ पे जो प्राइमरी एजुकेशन का आप जो ड्यूरेशन देख रहे हैं दस से पंद्रह पंद्रह, दस से मतलब जीरो से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस का, ये कहीं कहीं डिफर हो सकता है क्योंकि ये बहुत सारे जितना बुक्स मैंने पढ़ा उस सब में बुक्स में कोई कहीं कहीं एज का डिफरेंस था, ठीक है। तो मैंने एक स्टैंडर्ड बुक का पिक आउट किया जो कि सिविल सर्विसेज में काफ़ी ज़्यादा प्रीफर किया जाता है। मैंने उस बॉक्स से मतलब जो ऑप्शनल हम लोग पढ़ते हैं वो उस बॉक्स से मैंने इसको पिक आउट किया है। हालांकि मैंने दो तीन बुक देखा उसमें थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंसेस आ रहे थे ईयर्स में, इसीलिए आप इसको कंफ्यूज ना हो, मैंने एक स्टैंडर्ड बुक लेकर के ही यहाँ पे आप लोगों को रखा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इनके प्राइमरी एजुकेशन को समझना। फ्रेंड्स जो पहला स्टेज होगा प्राइमरी एजुकेशन में, जब मतलब स्टेट बच्चे को अडॉप्ट कर लेगा उनके जन्मोपरांत, वो जीरो से मतलब उनके जन्म से लेकर के दस साल तक क्या करेगा, उसको फिजिकली एजुकेट करने पे ध्यान देगा, फिजिकली उसको स्ट्रांग बनाएगा, ठीक है। तो फिजिकली स्ट्रांग कैसे बनाएगा, तो उनका कहना था कि हर एक स्कूल में मतलब उसके राज्य में जितने भी स्कूल होंगे उस हर स्कूल में जिम्नाजियम होना कंपलसरी है, ठीक है। जिम्नास्टिक होना ही चाहिए, एक अच्छा सा प्लेग्राउंड होना चाहिए, ठीक है, जहाँ पे मतलब फिजिकली उन लोगों को ट्रेंड किया जा सके, जिम्नाजियम में उन लोगों को मतलब फिजिकली मेंटली अच्छे तरीके से ट्रेंड किया जा सके, ठीक है। और स्पोर्ट्स को, जो स्पोर्ट्स है वो उसके एजुकेशन सिस्टम के मेन करिकुलम में उन लोग मतलब Plato ने डाल दिया कि मतलब हर मतलब जो उनका जो एजुकेशन सिस्टम था कि इतना सब्जेक्ट उन लोगों को पढ़ना होता है, उसमें स्पोर्ट्स को भी उन्होंने एक मतलब मेन करिकुलम में रखा ताकि स्पोर्ट्स भी हर स्टूडेंट अगर स्पोर्ट्स करेगा खेलेगा तो क्या होगा कि सबका मेंटली मतलब सबका दिमाग मेंटली काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेगा, फिजिकली काफ़ी ज़्यादा सब ग्रो होंगे, ठीक है। और इससे क्या होगा, मतलब इतना सारा जिम्नाजियम, प्लेग्राउंड, स्पोर्ट्स वगैरह करिकुलम को ऐड करने के बाद इसका मेन रिजल्ट क्या होगा, तो मेन रिजल्ट होगा जब वो मतलब दस साल तक हो जाएंगे तो इतने ज़्यादा वो हेल्दी और फिट रहेंगे कि उनको कभी भी पूरे लाइफ टाइम तक मेडिकल का जो मतलब मेडिसिन का ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं। इतना ज़्यादा उसका बॉडी एक्वायर कर लिया रहेगा फाउंडेशन वैल्यूज़ को, इतना ज़्यादा उसका बॉडी स्ट्रांग हो चुका होगा फिजिकली मेंटली दोनों तरीके से कि कभी भी उनको फ्यूचर में मेडिसिन की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। अब चलिए फ्रेंड्स हम लोग समझते हैं इनके सेकंड स्टेज को, जो है कि दस, दस से पंद्रह साल का। उसमें ये बताते हैं कि उसमें एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को प्रमोट किया जाएगा, ठीक है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को कैसे प्रमोट किया जाएगा, तो उसमें मतलब फिजिकल टफनेस तो होगी, ठीक है, लेकिन उसमें एक थोड़ा सा स्पिरिचुअल सॉफ्टनेस भी दिया जाएगा, मतलब थोड़ा सा स्पिरिचुअल नॉलेज भी दिया जाएगा उनको फिजिकल के साथ साथ, जो कि एक म्यूजिक के फॉर्म में होगा, ठीक है। और उसमें उन लोगों को जो बेसिक नॉलेज दी जाएगी मैथ की, हिस्ट्री की, साइंस की, जियोलॉजी की, ज्योमेट्री की, ठीक है, ये सारे जो उन लोगों को नॉलेज मिलेगा वो मतलब इस तरीके से उन लोगों को पढ़ाया जाएगा ताकि एक वर्सेस के फॉर्म में, मतलब एक मतलब वर्सेस मतलब होता है ना कि एक ऐसा श्लोक के फॉर्म में जिसको हम लोग गीत की तरह गुनगुना सकते हैं। उन्होंने यहाँ पे म्यूजिक को इनबिल्ट किया किसमें, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ मतलब दस से पंद्रह साल में, ठीक है। उन्होंने इस तरीके से डिज़ाइन किया कि बच्चे लोग जब पढ़े मैथ, हिस्ट्री, साइंस या कोई भी सब्जेक्ट जब पढ़े तो उसको मतलब म्यूज़िक की तरह गुनगुनाते हुए पढ़े, ठीक है, वर्सेस की तरह एक अच्छा से उच्चारण करते हुए पढ़े, ताकि उन लोग को काफ़ी जल्दी उन लोग एक्वायर कर ले उस नॉलेज को, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक उन लोगों के अंदर ये नॉलेज रहे, ठीक है। इसलिए उन्होंने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में इस अच्छे, इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान दिया और डिज़ाइन किया। उनका जो नेक्स्ट स्टेज आता है फ्रेंड्स वो है फिफ्टीन टू ट्वेंटी ईयर्स, जिसमें उन्होंने मॉरल एजुकेशन पे ज़्यादा बल दिया, ठीक है। मॉरल एजुकेशन कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आज के सिनेरियो में भी हम लोग देख सकते हैं कि मतलब जो हम लोग न्यूज़ सुनते हैं कि मतलब जैसे बहुत सारे बैड न्यूज़ होते हैं, ठीक है, तो वो सबसे मतलब ओवरकम करने का, वो सबसे कॉप आउट करने का, कॉप अप करने का बस यही हो सकता है कि थोड़ा बहुत मॉरल एजुकेशन को प्रमोट किया जा सके। और ये चीज़ Plato ने उस समय ही देख लिया था, इतने साल पहले उन्होंने इस चीज़ को देख लिया था कि हर व्यक्ति के अंदर मोरल होना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक वो मोरल वैल्यूज़ बच्चे के अंदर नहीं होता है तब तक कभी भी वो हमेशा खुद के बारे में ही सोचता रहेगा, कभी भी सोसाइटी के बारे में या दूसरों के खिला, दूसरों के मतलब साथ मोरल नहीं रह पाएगा। इसीलिए उन लोगों के अंदर जितना बाकी सारे एजुकेशन ज़रूरत है, जितना फिजिकल ज़रूरत है, जितना एक्स्ट्रा करिकुलम को ज़रूरत है, उतना ही उन लोगों के अंदर मोरल एजुकेशन की भी नीड है। इसीलिए उन्होंने मोरल वैल्यूज़ को देना पसंद किया ताकि वो अपने स्टेट को काफ़ी अच्छे तरीके से कंट्रीब्यूट कर सके। और फ्रेंड्स, जब ये उनका कहना था कि जब ये प्राइमरी एजुकेशन कंप्लीट हो जाएगा ये तीनों फेज़ का, तब जब वो 20 साल के हो जाएंगे, तब 20 साल की उम्र में हर एक बच्चा मतलब पहला हाई लेवल एग्जाम देगा। हाई लेवल एग्जाम कैसे देगा? मतलब उनका मानना था कि जो 20 साल तक इतना ज़्यादा गहन अध्ययन करके आया है, जो इतना सारा एजुकेशन को लेकर के आया है, वो पहली बार परीक्षा देगा 20 साल की उम्र में, ठीक है, जो पास कर जाएगा, ठीक है, 20 साल की उम्र में जो पास कर जाएगा बच्चा, ठीक है, वो जाएगा फर्दर स्टडीज़ के लिए, वो आगे बढ़ाया जाएगा उनको, ठीक है, उनको आगे पढ़ाया जाएगा। लेकिन जो फेल हो जाएगा उनको डाल दिया जाएगा ट्रेड क्लास में, ठीक है, क्योंकि उनका कहना था कि ये मान के चलते थे कि जो यहाँ से फेल होते हैं उनके अंदर इंटेलेक्चुअल गेस, मतलब उनके अंदर इंटेलेक्चुअल रीज़न नहीं आएगा, उनके अंदर लस्ट आएगा, ठीक है, मतलब लस्ट आएगा किसी चीज़ का, किसी भी चीज़ का जिज्ञासा आएगा, कमाने का जिज्ञासा आएगा, कुछ मतलब करने का जिज्ञासा आएगा, एक्वायर करने का जिज्ञासा आएगा, विलिंग आएगा, उन लोग के अंदर विल पावर होगा किसी को कुछ प्रोड्यूस करने का होगा। इसीलिए वो कहते हैं कि यहाँ से जो फेल होते हैं वो प्रोड्यूसर क्लास में जाएंगे, वो प्रोड्यूस करेंगे, वो ट्रेड करेंगे, वो मर्चेंट बनेंगे, वो बिजनेस करेंगे, ठीक है। उनका कहना था कि जहाँ पे जो फेल होते हैं उनको चला मतलब पीछे चल जाएंगे वो, वहाँ से यहाँ से उनका एलिमिनेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, एलिमिनेट कर देते हैं वो कुछ स्टूडेंट्स को जो फेल होने थे, फेल हो जाते हैं, और जो पास हो जाते हैं उनको भेज दिया जाता है हायर स्टडीज़ के लिए। तो चलिए हम लोग समझते हैं हायर स्टडीज़ में कैसे ये अपना डिज़ाइन करते हैं प्रोग्राम को। फ्रेंड्स, हायर स्टडीज़ का जो पहला फेज़ था वो था ट्वेंटी से लेकर के थर्टी ईयर तक का, जिसमें कि उन्होंने एडवांस फिजिकल, मेंटल और मॉरल ट्रेनिंग को रखा। जैसे कि हम लोगों ने प्राइमरी में समझा, मतलब वहाँ पे भी था ये सब, फिजिकल था, मेंटल था, मॉरल ट्रेनिंग को था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने एडवांस लेवल पे रखा था।
वो सारे चीज़ों को मतलब चाहते थे कि और बेहतर तरीके से एक हायर लेवल पे उन्होंने उस चीज़ को समझे, ठीक है, और भी ज़्यादा उन्होंने फिजिकली स्ट्रॉन्ग किया जाए, क्योंकि यहाँ से तो वो सोल्जर क्लास या तो रूरल क्लास में जाएँगे और सोल्जर क्लास या रूरल क्लास में जाने के लिए उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा मेंटली स्ट्रॉन्ग या फिजिकली स्ट्रॉन्ग रहना पड़ेगा ना। इसलिए यहाँ से एक फेज़ उन्होंने और ध्यान दिया कि आप किस पे, उनके जो अभी तक वो ट्रेन करके आए थे मेंटल फिजिकल प्रोसेस को, उसको काफ़ी ज़्यादा एडवांस करने में उन्होंने इस स्टेज पे ध्यान दिया। और इस प्रोसेस को ख़त्म करने के बाद वो कहते हैं कि जो इस प्रोसेस को क्रॉस कर लेगा तो तीस साल की एज में एक और मतलब ग्रैंड एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, और उस एग्ज़ाम में जो पास होगा, जो फेल हो जाएगा वो तो वहाँ से एलिमिनेट हो कर दिया जाएगा, लेकिन जो पास होगा उसे फर्दर स्टडीज़ के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। और जो फेल हो जाएगा उसे Plato कहते हैं कि वो मान लिया जाएगा कि जो, जो यहाँ तक आने के बाद वो फेल हो जाते हैं तो वो लोग मतलब सोल्जर क्लास के लिए डिजर्व करते हैं, उन लोग सोल्जर क्लास के लिए एलिजिबल है और वो सोल्जर बनेंगे, ठीक है। सोल्जर बनेंगे, वो स्टेट का प्रोटेक्ट करेंगे, वो रूलर को प्रोटेक्ट करेंगे। सोल्जर अपना काम करेगा रूल को प्रोग्रेसिव बनाने में, और स्टेट मतलब जो सोल्जर मतलब रूलर काम करेगा अपना स्टेट को प्रोग्रेसिव बनाने में, और सोल्जर उसको प्रोटेक्ट करने में प्रोटेक्ट करने में काम करेगा ताकि रूलर अब फ्रीली माइंड से अपना सारा काम कर सके। तो थर्टी ईयर के एज में वो दूसरा एलिमिनेशन करते हैं, जहाँ पे वो अपना सोल्जर क्लास डिवाइड करते हैं, जिसको हम लोग मैन ऑफ सिल्वर बोलते थे, ठीक है। और जो उन लोगों ने देखा बीस ईयर में उन्होंने एलिमिनेट किया, उसे मैन ऑफ कॉपर बोलते थे, ठीक है। अब यहाँ से क्या वो सारे एलिमिनेट हो गए, अब कौन बचे हैं जो कि सिर्फ फिलोसोफर बनने योग्य थे, ठीक है। जो मैन ऑफ गोल्ड बनने के लायक थे उसे उन्होंने स्टार्ट किया यहाँ से थर्टी से थर्टी फाइव ईयर में पहला ट्रेनिंग देना, जिसमें उन्होंने फिलोसॉफिकल स्टडी को रखा। क्योंकि freinds Plato का ये मानना था कि एथेंस को एक प्रोग्रेसिव स्टेट बनाने में, एक आइडियल स्टेट क्रिएट करने में फिलोसॉफी का बहुत बड़ा रोल है। एक ऐसा राजा जिसके अंदर दर्शन का नॉलेज हो, ठीक है, जो दूरदर्शिता हो, जो दूर तक देख सकता हो, अपने स्टेट का वेलफेयर करने की क्षमता रखता हो, वैसा ही रूलर एक स्टेट को काफ़ी ज़्यादा बेहतर लेवल तक लेके जा सकता है, सबको एक अच्छे लेवल तक का मतलब सुविधा प्रोवाइड करवा सकता है, और जिसके अंदर बिल्कुल भी लस्ट ना हो, ठीक है, जिसके अंदर बिल्कुल भी मतलब कुछ पाने का ये ना हो, वो सिर्फ अपने स्टेट के लिए निछावर हो, ऐसा जिसको वो डिज़ाइन करने के लिए इस फेज से स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे वो फिलोसॉफिकल स्टडी देते हैं तीस से पैंतीस साल तक। और प्रोसेस freinds जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो उनका जो लास्ट फेज होता है वो है थर्टी थर्टी फाइव से फिफ्टी ईयर का, जहाँ पे वो रियल लाइफ एक्सपीरियंस करने के मतलब भेजते हैं सारे जो वहाँ से क्रॉस कर जाते हैं उसको वो भेजते हैं कि आकर के आप लोग निजी जीवन को देखिए कि वहाँ पे मतलब सिटीजन्स के बीच में क्या समस्या है। जैसे कि हम लोग देखते हैं ना कि पहले जो गुरुकुल टाइप का होता था वहाँ पे मतलब उसे शिक्षा अध्ययन करने के बाद उन लोगों को घुमाया जाता था कि ताकि उन लोग पूरा प्रजा को देख सके कि कैसा वहाँ का मतलब प्रॉब्लम है, क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उसके राज्य के लोग, ठीक है। तो वैसा ही यहाँ पे था कि जितने भी फिलोसॉफिकल स्टडी करने के बाद आप लोग जाइए पूरे स्टेट भ्रमण कीजिए और देखिए कि वहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम है सिटीजन्स में, आप लोग के प्रजा में, ताकि आप लोग जब रूल बनाएं, ताकि आप लोग जब लॉ बनाएं तब उन लोगों को जो आप लोगों ने देखा हुआ रहेगा, जो आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया हुआ रहेगा, ठीक है, तो उसको और तरीके से आप लोग इन्हेंस कर पाओगे, उनके जीवन को, उसके जीवन को और बेहतर बना सकोगे। इस चीज़ को मानते हुए उन्होंने यहाँ पे रियल लाइफ एक्सपीरियंस का कॉन्सेप्ट दिया जो कि पंद्रह साल का उन्होंने रखा, ताकि उन लोग पूरा ग्रैस्प कर सके उन लोगों का कोर प्रॉब्लम जो उसके सिटीजन्स फेस करेंगे। और जब ये कर लेंगे तो लास्ट में पचास साल के बाद उनका final higher level examination conduct करवाया जाएगा स्टेट की ओर से, जहाँ से ये पता चलेगा कि कौन रूलर बनेंगे और कौन नीचे जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से नीचे जाने का ऑप्शन इसलिए नहीं है क्योंकि ये सारे रूलर क्लास के लोग हैं, ठीक है, ये सारे गार्जियन क्लास के लोग हैं। आज जो गार्जियन क्लास के लोग हैं लेकिन रूलर तो कोई एक ही बनेगा, ठीक है, तो जो पास करेगा वो रूलर बनेगा, ठीक है। अब हो सकता है कुछ कई लोग पास कर जाएं तो वो उसमें क्या बताता Plato ने कि वो टर्म बाय टर्म बनेंगे, ठीक है, कोई लॉन्ग टाइम तक नहीं रहेंगे, तो वो टर्म बाय टर्म बनेंगे। लेकिन जो फेल कर जाएंगे वो उसके ऑक्सिलरीज बनेंगे। ऑक्सिलरीज मतलब क्या, मतलब कोई उसके मिनिस्ट्रीज को संभालेंगे, कोई उसका हेल्प करेंगे, मतलब उनको सजेस्ट करेंगे कुछ लॉ बनाने में, कुछ जो कोर प्रॉब्लम कॉन्सेप्ट होगा उन लोगों का अपने सिटीजन्स का उसको बताने में वो हेल्प करेंगे, मतलब वो उनके ऑक्सिलरीज का या हेल्पर का रोल प्ले करेंगे। कौन, जो यहाँ से फेल हो जाते हैं लेकिन जो पास हो जाते हैं वो रूलर बनेंगे, वो फिलोसॉफिकल किंग बनेंगे, ठीक है। और स्टेट को आइडियल स्टेट बनाने में सबसे बड़ा जो रोल प्ले करेंगे Plato के अकॉर्डिंग वो ये फिलोसोफर किंग ही होंगे। तो freinds हम लोगों ने Plato का एजुकेशन ऑफ थ्योरी को पूरा समझ लिया कि प्राइमरी एजुकेशन में कैसे वो बांटते हैं, हायर एजुकेशन में किस तरह से वो डिवाइड करते हैं, वो किस तरह से एलिमिनेट करके सोल्जर क्लास को, रूरल क्लास को, फिर ट्रेड क्लास को, मर्चेंट क्लास को, सबको अलग अलग कर देते हैं। कैसे वो स्पार्टा और एथेंस को मतलब मिला करके दोनों का जो गुड क्वालिटीज़ होता है उसको मिला करके वो Theory of education देते हैं। लेकिन freinds हम लोग चलिए अब ये समझते हैं कि मतलब कि इनका ज़रूरत क्या पड़ा, ठीक है, Plato को ऐसा क्या नेसेसिटीज लगा कि फिलोसोफर ही स्टेट को रूल कर सकता है। तो चलिए पहले हम लोग इस चीज़ को समझते हैं, क्योंकि freinds Plato का ये मानना था कि जो फिलोसोफर होते हैं उनके अंदर बिल्कुल भी लस्ट नहीं होती, उनको उनके अंदर मतलब लालच बिल्कुल भी नहीं होता है। वो लव करते हैं कि इससे नॉलेज के साथ, मतलब उनको ज्ञान प्राप्त करने में मतलब ज़्यादा आनंद आता है, ठीक है। इसलिए वो कहते हैं कि फिलोसोफर ही डिजर्व करता है कि इसको स्टेट के ऊपर रूल करने। Plato तो यहाँ तक कहते हैं कि फिलोसोफर जो इतना ज्ञान प्राप्त करता है वो कभी रूल करना ही नहीं चाहता, उनके अंदर इच्छा ही नहीं होती कि वो किसी के ऊपर रूल करे, बल्कि उनकी जो पीपल्स है वो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं पीपल कि आप हमारे ऊपर रूल कीजिए, क्योंकि अगर हम अपने अकॉर्डिंग अपना लाइफ चलाएंगे तो हो सकता है हमसे बहुत सारी गलती हो, बहुत सारा स्टेट हम पे अटैक कर दे, हम लोग अपना स्टेट को प्रोग्रेसिव ना बना सकें। इसीलिए उनका मानना था कि पीपल ही उनको फोर्स करते हैं ताकि आप हमारे ऊपर रूल कीजिए, ठीक है, हमें एक अच्छे डायरेक्शन में लेकर के चलिए, ठीक है, एक अच्छा आइडियोलॉजी पे मतलब उनको स्टेट को प्रोग्रेसिव बनाने के लिए पीपल्स ही उनको फोर्स करते हैं, ऐसा Plato का कहना है। और जो लोग पास कर जाएँगे वो लोग मतलब time by time limited periods के लिए अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेंगे, ठीक है, ये भी Plato कहते हैं इसमें। Plato कहते हैं फिलोसोफर ही ऐसा लोग है जो अपना लव को सेक्रीफाइस कर सकता है, मतलब जो उसका जो लस्ट है उसको सारा को सेक्रीफाइस कर देगा किसके लिए, तो ड्यूटी ऑफ स्टेट के लिए। मतलब स्टेट को लोगों ने सबसे ज़्यादा महत्व दी Plato ने। स्टेट को प्रमोट करने के लिए फिलोसोफर अपने सारे पर्सनल चीज़ को सेक्रीफाइस करेंगे, अपने लव को सेक्रीफाइस करेंगे। हम लोग जब पढ़ेंगे आगे थ्योरी ऑफ कम्युनिज्म तो वहाँ पे समझेंगे उन्होंने अपना प्रॉपर्टी को, वाइफ्स को, मतलब हर तरीके हर चीज़ों से उन लोगों को वंचित रखा गया है। और वो कहते हैं कि ये फिलोसोफर के अंदर ही होगा जो इतना सब कुछ सेक्रीफाइस करके अपना पूरा जीवन स्टेट के लिए निछावर करेगा। इसीलिए वो कहते हैं कि फिलोसोफर किंग या क्वीन जो भी होगा वो क्या होगा, वो एक सिंबल होगा किसका, नॉलेज एंड सेक्रीफाइस का, ज्ञान का सिंबल होगा वो, ठीक है। सेक्रीफाइस सब कुछ छोड़ देता है जो उस चीज़ का वो सिंबल होगा कि मतलब हर चीज़ को वो सेक्रीफाइस कर दिया, अपना खुशी को, हर चीज़ को तो उन्होंने त्याग दिया अपना, ठीक है। किस चीज़ के लिए, तो स्टेट का प्रमोशन के लिए, स्टेट को प्रमोट करने के लिए, स्टेट को इन्हेंस करने के लिए, इनलाइटन करने के लिए। और freinds Plato जो लास्ट में कहते हैं वो कहते हैं कि ऐसा राजा बिल्कुल नहीं चाहिए स्टेट को जो जिसके अंदर भूख हो कि वो गवर्न करे, वो रूल करे। हम लोग ऐसा देखते नहीं आज के करंट के सिचुएशन में, आज लोग सबको लड़ते हैं, मतलब इतने बड़े बड़े रैलीज में कभी कई सारे मतलब वार हो जाते हैं सिर्फ पॉलिटिक्स में आने के लिए कि हम लोग गद्दी पे बैठ सके। लेकिन उनका मानना था कि वो राजा कभी भी राजा सही नहीं हो सकता है जिसके अंदर भूख हो कि हम लोग गवर्न करें, हम लोग रूल करें, बल्कि राजा ऐसा चाहिए जिनके अंदर बिल्कुल भी लस्ट ना हो, पीपल के अकॉर्डिंग वो बैठे, पीपल के अकॉर्डिंग वो वहाँ से उठ जाए, पीपल के बिहाफ पे रूल बनाए, पीपल के लिए रूल बनाए। वो ऐसा राजा वो चाहते थे, ऐसा फिलोसोफर किंग वो चाहते थे कौन, Plato. इसीलिए उन्होंने माना कि फिलोसोफर किंग ही ऐसा है जो कि उनके स्टेट को एक आइडियल स्टेट बनाने में हेल्प कर सकता है। इसीलिए इस चीज़ से वो उन्होंने सबसे ज़्यादा महत्व मतलब फिलोसोफर किंग को दी, ठीक है, जिसको उन्होंने गार्जियन क्लास में रखा। तो चलिए freinds हम लोग अब समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड में कि इतना बेहतरीन Theory of education देने के लिए, देने के बाद भी मतलब जो एजुकेशन हम लोग अभी के टाइम में मतलब इमेजिन नहीं कर सकते हैं वो उस टाइम की सिचुएशंस में ये पॉसिबल उन्होंने करके दिखाया था Theory of education के माध्यम से। फिर भी उनका बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज हुआ था। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि बहुत सारे वेस्टर्न थिंकर ने, मतलब वेस्टर्न फिलोसोफर ने अपने नए नए आर्ग्यूमेंट दे करके कैसे उनके Theory of education को क्रिटिसाइज किया बहुत ही बड़े लेवल पे। कुछ फिलोसोफर ये कहते हैं कि जो उनका जो एजुकेशन सिस्टम है, जो हायर लेवल तक पढ़ने का जो मतलब मौका दिया गया है वो सिर्फ फिलोसोफर को ही दिया गया है, या कुछ हद तक हम लोग बोल सकते हैं कि सोल्जर क्लास को दिया जाता है, लेकिन जो प्राइमरी मतलब जो प्राइमरी एजुकेशन में जो एलिमिनेट कर दिया जाता है वहाँ पे ट्रेड क्लास को, वो बताते हैं कि वहाँ पे ये पार्शियल है, मतलब यहाँ पे भेदभाव किया गया है या ये मतलब इनसफिशियंट है, ये ये ठीक है, ये मतलब सही नहीं है। उसके बहुत सारे फिलोसोफर के अकॉर्डिंग कि सबको बराबर का मौका नहीं दे रहे हैं। कुछ फिलोसोफर ये कहते हैं कि ये, ये थ्योरेटिकल है, प्रैक्टिकल ज़्यादा नहीं है, मतलब इसको सुनने में तो अच्छा लग रहा है लेकिन ये प्रैक्टिकल नहीं हो पाएगा इम्प्लीमेंट, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली इतना कोई मानेगा ही नहीं, ऐसा कह करके बहुत सारे मतलब जो थिंकर्स है वो इस चीज़ को डिनाई कर देते हैं।
कुछ थिंकर तो ये कहते हैं कि मतलब जो एजुकेशन का जो मेन मतलब सोसाइटी का जो मिरर होता है, एजुकेशन का जो मेन पिलर होता है वो लिटरेचर होता है, कि आप बहुत सारे बुक्स को अध्ययन करके मतलब ऐसा एजुकेशन सिस्टम डिज़ाइन करें जो कि काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन हो सके। लेकिन Plato ने तो कभी लिटरेचर पे ध्यान ही नहीं दिया, उन्होंने लिटर को, लिटरेचर को, स्टडीज़ को पूरा इग्नोर कर दिया। उन्होंने ज़्यादा फोकस दिया किस पे, तो मिलिट्री फोकस पे दिया, फिजिकली फोकस पे दिया, फिलोसफिकल फोकस पे दिया। उन्होंने लिटरेचर का तो कभी ज्ञ-, बताया ही नहीं, मतलब किस तरह से लिटरेचर से उन्होंने नॉलेज एक्वायर कर सकते हैं, उसका तो उन्होंने पूरा कंप्लीट ख़त्म कर दिया। इसलिए इस बात पर उन्होंने उसको बहुत ज़्यादा मतलब क्रिटिसाइज़ किया जाता है Plato को। उनका, उनके ऊपर जो सबसे जो बड़ा ब्लेम लगा था वो ये था कि उन्होंने सारा बात स्टेट के लिए किया, मतलब सारा कुछ स्टेट पर ही फोकस कर दिया कि स्टेट कैसा होगा, स्टेट कैसा होगा, स्टेट में रहेंगे कौन, स्टेट क्या काम करेगा। लेकिन इंडिविजुअल का खुशी का तो उन्होंने ख्याल ही नहीं रखा। इंडिविजुअल पे तो वो सारे अपना मतलब एजुकेशन इम्पोज कर रहे हैं कि आपको ये करना ही पड़ेगा, आपको इतना टाइम तक बच-, अब बचपन में पैदा लेते ही आपको ये करना पड़ेगा, उसके बाद आपको ये करना पड़ेगा, अगर आप ये नहीं कर पाए, फेल हो गए तो आपको ये काम करना पड़ेगा, वो भी पूरे लाइफ टाइम के लिए ना हो तो आपको दोबारा उसको मौका दे रहे हैं कि आप खुद को इन्हेंस करके दोबारा इस फील्ड में आ सकते हैं, खुद को दोबारा इन्हेंस करके ऊपर प्रोडक्शन मतलब ऊपर क्लास में जा सकते हैं, उसको उतना ही मौका दिया, मतलब इंडिविजुअल को कोई फ्रीडम दिया ही नहीं गया, सारा बात उन्होंने स्टेट के लिए किया, इसीलिए उनका इस बात पर सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया गया, ठीक है। कुछ क्रिट-, मतलब कुछ जो क्रिटिकल थिंकर है वो ये भी कहते हैं कि उन्होंने अपना Theory of education में वोमेन का रोल का बात तो किया, लेकिन उतना ज़्यादा इनअप्रोप्रिएट वे में नहीं किया, ठीक है। कुछ हद ज़्यादा फोकस उन्होंने नहीं कर पाया, मतलब बात किया था लेकिन का-, काफ़ी ज़्यादा हद तक उन्होंने वोमेन एजुकेशन पर प्रमोट नहीं कर पाया, ठीक है। इस बात पर भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज होता है Plato का। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने Theory of education को काफ़ी अच्छे तरीके से समझ लिया कि कैसे उन्होंने मतलब पेलोपोनेशियन वार से उन्होंने कैसे अपना ये फील किया कि मतलब उनको Theory of education में कैसे प्रमोट करना है, कैसे उसको कंट्रीब्यूट करना है, और कैसे उन्होंने अपने Theory of education में अच्छे क्वालिटीज़ को एक्वायर किए स्पार्टा और एथेंस को मिला करके, कैसे उन्होंने अपना Theory of education दिया जिसको उन्होंने प्राइमरी और हायर एजुकेशन में बांट करके दिया, कैसे उन्होंने सबको एलिमिनेट करके अलग अलग क्लास में डिवाइड कर दिया, कैसे फिलोसफर किंग को वो बताते हैं कि वो स्टेट में रूल कर सकता है, ठीक है। ये सारे चीज़ों को उन्होंने समझा। हम लोगों ने लास्ट में ये भी जाना कि इतना सारा अच्छा थ्योरीज देने के बाद भी उसको क्रिटिसाइज क्यों हुआ, ठीक है। फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you so much for watching till now. अगर फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो, आप लोगों को हेल्प हुआ हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you, have a good day.